चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, find the value of A and B for which, हमें ए और बी की वैल्यू निकालनी है, ये सब हमें दिया हुआ है। तो कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैं आपको सिखाता हूँ आपको कैसे करना है। सोल्यूशन लिख लीजिए सबसे पहले। आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, क्वेश्चन आ गया आपको समझ में नहीं आता, तो जो आपको आता है वो कीजिए, मतलब जितना आप सॉल्व कर सकते हो पहले उतना सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। मुझे नहीं समझ में आ रहा कैसे करेंगे, लेकिन मुझे इतना पता है कि अगर बीच में मल्टीप्लाई है और पावर सेम है तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, मतलब दोनों को एक साथ मैं लिख सकता हूँ ऐसे ब्रैकेट में, और पावर को मैं माइनस फाइव बना सकता हूँ, और यहाँ पे जो एज इट इज़ है उसको एज इट इज़ लिख देंगे। ये मुझे पता है तो मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है बच्चों, ऐसे मैंने लिख दिया। तो होता क्या है बेसिकली, ये होता है कि अगर ए की पावर एम है मल्टीप्लाई बी की पावर भी एम है, तो मैं दोनों को एक ही साथ लिख सकता हूँ, जैसे ए बी और दोनों की पावर एम, या बीच में मल्टीप्लाई डाल दो, ऐसे ब्रैकेट के अंदर लिख सकता हूँ। तो मैंने वही कर दिया इसमें, ठीक है। ये हमारी क्या हो गई, ये हमारा लॉ हो गया, ठीक है। अच्छा अभी क्या करें सर, आप देखो, इससे पहले मैंने आपको सिखाया था बेस सेम होता है तो बेस कट जाता है, पावर चाहे कैसे भी हो। इसमें देखिए अगर पावर सेम हो, बेस सेम नहीं है मगर पावर सेम हो, तो पावर कट जाएंगी, वेरी सिंपल, समझ में आ गया। इसमें क्या है देखो, ये मल्टीप्लाई में पूरा ही मल्टीप्लाई में, तो पावर सेम है ना, पावर को पावर से काट दो, तो क्या बचा टू बाय फाइव मल्टीप्लाई पंद्रह बाय सात equals to A by B. तो अब मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव थ्री ज़ा टू थ्री ज़ा सिक्स, अपॉन में कितना है सेवन, सेवन ज़ा seven equals to A upon में बी। हमें ए बाई बी की वैल्यू निकालनी थी, ये हमारा आंसर आ गया। ए बाई बी की क्या वैल्यू आ गई सिक्स बाई सेवन। इसमें हमने पावर को काटा था क्योंकि दोनों पावर सेम थी, ठीक है बच्चों। चलिए इसको रब करते हैं। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में लिखा हुआ है by what number should minus five की पावर है minus one be multiplied so that the product becomes इतना। देखिए जी, ऐसे वाले क्वेश्चन में आप क्या करेंगे, by what number should this be multiplied, हमें नहीं पता, हमने बोला लेट, हमने कहा, आ, हमने कहा let x be the number, वो नंबर है x, let x be the number, we should let x be the number, बस सिंपल लिखो let x be the number. अब लिखो A T Q according to question. So by what number should ये, तो माइनस फाइव की पावर माइनस वन है, हमने इसको मल्टीप्लाई करा एक्स से, ठीक है। So that the product becomes, product मतलब कि इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे बिकम्स मतलब वो बन जाएगा, बिकम्स मतलब बन जाएगा इतना, तो हमने ऐसे कर दिया माइनस वन। ये समझ में आया बच्चों, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे, माइनस की पावर को प्लस बना लेंगे, तो कैसे बनाएंगे बच्चों, माइनस की पावर को प्लस हम बनाएंगे वन अपॉन में माइनस फाइव कर देंगे, पावर नीचे आ जाएगी तो प्लस बन जाएगी। अब लिखो या मत लिखो एक ही बात है, है ना, यहाँ पे वन लिखो ना लिखो एक ही बात है। मल्टीप्लाई में एक्स इक्वल्स टू इसको भी बनाएंगे माइनस ये ना, तो वन अपॉन में माइनस का फिफ्टीन, पावर नीचे आ जाएगी प्लस वन प्लस हो जाएगा, लिखो ना लिखो मर्जी है। ये आ गया बच्चों, हाँ जी ये आ गया। अब क्या करेंगे, हमें एक्स निकालना है ना, तो देखो इसको यहाँ भेज दो ऊपर, तो एक्स तो यही रहेगा, एक्स वन ज़ा एक्स हो गया। अब इसको ऊपर भेजेंगे तो ऊपर तो वन एम, तो उसके साथ मल्टीप्लाई में चला जाएगा माइनस फाइव, डिवाइड वाला बॉर्डर पार करके मल्टीप्लाई में चले जाता है, ठीक है। या फिर डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो, फाइव वन ज़ा फाइव और माइनस का फाइव, या तो ऐसे लिख लो या डायरेक्ट इसको मल्टीप्लाई कर दो, फाइव वन ज़ा फाइव होता है तो माइनस का फाइव आ गया, और नीचे कितना बेटा माइनस का फिफ्टीन है, माइनस से माइनस कर दिया, फाइव वन ज़ा फाइव थ्री ज़ा, hence, hence x equals to one upon में थ्री, ये मेरा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, चलिए इसको भी रब करते हैं। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, थर्टीन ए का लास्ट क्वेश्चन है। बाय व्हाट नंबर शुड, ये है हमें दिया हुआ है, बी डिवाइडेड, इसमें है क्या डिवाइड करना है, सो that the question में भी इतना, तो क्या करेंगे सिंपल, सबसे पहले आपको जैसे मैंने इससे पहले वाले में सिखाया था, आपको लिखना है let x be the number, simple, but वो नंबर क्या है, वो नंबर हमारा एक्स है, so A T Q according to question. So हम लिखेंगे what number, by what number should ये डिवाइड करना है इसको, so minus four by seven, इसकी पावर है माइनस वन, इसको डिवाइड करना है तो डिवाइड बाय हमने एक्स से करा है, तो क्वेश्चन कितना आ जाएगा, क्वेश्चन आ जाएगा इसका minus eight by seven minus one. ठीक है बच्चों, मतलब ये होता है ना यहाँ पे, मतलब जैसे करते हैं, ये जो होता है क्वेश्चन होता है, जैसे मान लो टू है टेन है, टू फाइव ज़ा टेन, तो ये पूछा है हमसे, मतलब ये सॉरी ये हमें बताया गया है कि ये इतना है, ठीक है, और ये जो है वो ये है बीच वाला, ये ये वाला है बाहर वाला, ठीक है। चलिए इतना आगे समझ में, ठीक है। अब माइनस की पावर है उसको प्लस कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, उल्टा कर देंगे तो सेवन अपॉन में फोर, माइनस का फोर नीचे आएगा, मगर नीचे माइनस अच्छा नहीं लगता तो उसे ऊपर ही रहने दो, ठीक है बच्चों। बस ये हो गई power one divided by x. यहाँ पे देखो, ये चलो आप कंफ्यूज ना हो, मैं आपको नीचे रखता हूँ, कोई आप कंफ्यूज हो जाओ ये, ताकि आपको देखो माइनस का फोर, इसको उल्टा करेंगे तो सेवन अपॉन में माइनस का एट, पावर वन हो जाएगी, ये लो वन वन, ठीक है। अब सॉल्व कर दो तो कितना हो जाएगा, सेवन अपॉन में minus four divided by x equals to seven upon में माइनस एट, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब देखिए डिवाइड है ना, इसको हम बॉर्डर पार नहीं करा सकते अभी भी, अभी आसानी से, ठीक है। बॉर्डर पार कराने के लिए मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको बॉर्डर पार कराना है। पहले आपको थोड़ा और ईजी बताता हूँ, डिवाइड को मल्टीप्लाई में बदल दीजिए। जिसके नीचे कुछ नहीं होता बच्चों, उसके नीचे क्या होता है, उसके नीचे होता है हमारा वन, ठीक है। सो देखो सेवन अपॉन में माइनस फोर मल्टीप्लाई वन ऊपर चला जाएगा और नीचे आ जाएगा एक्स, ठीक है, इक्वल्स टू सेवन अपॉन में माइनस एट। ये आ गया समझ में, ठीक है। अब देखो यहीं से मैं चाहूँ तो इसको, इसको ऐसे काट दूँ, क्योंकि ऐसे कट जाता है, मान लो सेवन से सेवन कट जाएगा यहाँ से, लेकिन मैं आपको करके दिखाऊंगा तरीके से। नीचे वाला अभी मल्टीप्लाई करो तो सेवन अपॉन में माइनस का four x equals to seven upon में माइनस का एट, ये आ गया। अब इसको मैं यहाँ भेजूंगा, एक्स को मैं यहीं रखूँगा, ठीक है, समझो बात को।
एक्स को मैं यहीं रखूँगा। तो या फिर आप कंफ्यूज ना हो जाएं, मुझे लग रहा है कि शायद मैं आपको और आसान तरीके से करवा सकता हूँ इसको। तो चलिए मैं आपको और आसान तरीके से करवाता हूँ। ये देखिए, इसको छोड़िए, अगर ये बीच, अगर देखो ये है, ये इक्वल्स टू का साइन है, इसके इधर और इसके इधर कुछ है, सेम है, ये सेवन से सेवन कट जाएगा अगर सेम है तो, सेवन वन जा सेवन वन जा कट जाता है अगर सेम है तो, ठीक है। बीच में मल्टीप्लाई होना चाहिए, अगर बीच में मल्टीप्लाई नहीं है तो नहीं कटेगा, मल्टीप्लाई होना चाहिए बीच में, ठीक है, कट गया। तो अब ये देखो माइनस से ये माइनस कट गया और ये फोर वन ज़ा और ये फोर टू ज़ा, ठीक है, ये समझ में आ गया, इतना कट गया। अब क्या करेंगे, अब देखिए इस एक्स को मैं वहाँ भेज देता हूँ तो यहाँ पे वन है, और इस टू को मैं यहाँ भेज देता हूँ तो यहाँ को टू को यहाँ भेजो तो टू इन सबसे ऊपर वालों से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ऊपर तो वन ही है, सो टू वन ज़ा टू ही रहेगा। अब एक्स को मैं वहाँ भेजूंगा तो यहाँ पे भी वन ही है, तो एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा, एक्स वन जा एक्स हो जाएगा। सो एक्स कितना आ गया, टू आ गया, ये मेरा आंसर हो गया। आप ऐसे भी इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए हमारा ये चैप्टर हो गया, सॉरी थर्टीन ए हो गई हमारी कंप्लीट।